हेलो फ्रेंड्स, लौकी के कोफ्ते तो आपने खाए होंगे। एक बार आप कद्दू के कोफ्ते बनाइए। आपके घर में जो भी ग्रेटर हो उससे आप कद्दू को छील करके धुल करके ग्रेट कर लीजिए। इस तरह से सारे कद्दू को मैंने ग्रेट कर लिया है। थोड़ा नमक डाल करके इसको पाँच मिनट के लिए रख देंगे, इससे पानी इसका निकल जाए। तब तक और तैयारियाँ कर लेते हैं। प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च को मैंने चॉपर से बारीक कर लिया है। और उसके बाद अब मैं कद्दू के कोफ्ते के लिए सारे कद्दू से मैं पानी निकाल ले रही हूँ हाथ से दबा करके। आप किसी कपड़े में भी रख करके इसका पानी सारा निकाल सकते हैं। और इस तरह से मैंने सारे कद्दू जो कद्दूकस किए थे उसको पानी निकाल लिया, बेसन मिला दिया है इसमें। और उसके बाद हल्दी, कश्मीरी मिर्च और धनिया पाउडर और गरम मसाला डाल करके, हरी धनिया पत्ती डाल करके, नमक नहीं डाला है, नहीं तो फिर पानी छोड़ देगा। पा नमक इसमें डाला हुआ है और गोलियाँ बना लिया है छोटी छोटी लड्डू की तरह। और इसको गरम तेल में फ्राई कर लेना है अच्छे से, जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए और ये पक जाए तभी इसको निकालिएगा। उसके बाद मैंने तेल ज़्यादा था तो थोड़ा निकाल लिया है। अब इसी तेल में मैं जीरा एक चम्मच डाल रही हूँ, थोड़ी सी हींग डाल दे रही हूँ और जो प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च को मैंने बारीक किया था उसको डाल देंगे। इसको अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जब कलर चेंज हो जाएगा तब तक मैं टमाटर भी चॉपर से बारीक कर ले रही हूँ। और इसके बाद अब मैं इसमें मसाले मिलाऊँगी। थोड़ा सा हल्दी डाला है, धनिया डाला है, कश्मीरी मिर्च डाला है और एक चम्मच मैंने बेसन भी डाल दिया है। और जो मैंने टमाटर बारीक किया था उसको डाल दिया है। नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। अच्छे से भून लीजिए मसाले के साथ, टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा। तब इसमें कसूरी मेथी भी डाल दिया है मैंने थोड़ा सा क्रश करके। और अच्छे से मसाले को भूनने के बाद पानी आवश्यकता अनुसार डाल दीजिए। और पानी डालने के बाद इसको ढक करके उबाल आने तक पका लीजिए। पानी जब उबाल आ जाए एक दो, तब इसमें मैंने जो कोफ्ते बनाए हैं उसको डाल दिए हैं। आधे चम्मच गरम मसाला डाल दिया है, फिर ढक करके दो मिनट पका लिया है। हरी धनिया डालिए, कोफ्ते तैयार। बहुत ही टेस्टी कोफ्ते हैं, एक बार आप भी ट्राई करें।